Five steps to grow your reputation score. अगर आप अपने जीवन में सफलता चाहते हैं ना, तो सबसे क्रिटिकल नींव या फाउंडेशन उसकी होती है रेप्यूटेशन। यानी कितने लोग आपका सम्मान करते हैं, सादी भाषा में कितने लोग आपके काम की इज्जत करते हैं। जितने ज्यादा लोग आपके काम की इज्जत करेंगे, उतना आपका नाम, उतना आपका सम्मान बढ़ेगा। सबसे अच्छा एग्जाम्पल टाटा ग्रुप। टाटा का आप नमक भी खाते हो, उनके हवाई जहाज में भी जाते हो, टाटा की आप कम्युनिकेशंस भी यूज करते हो, टाटा के आप कपड़े भी पहनते हो। सो फंडामेंटली आप you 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 trust the brand, right? लेकिन वो ट्रस्ट सालों सालों से, मतलब वो रेप्यूटेशन जो उन्होंने बिल्ड की है, वो सालों सालों से रेप्यूटेशन बिल्ड की है। आज मैं आपको पाँच इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिकल वो तरीके बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपनी रेपुटेशन बिल्ड करेंगे, और फिर उसके बाद ये बताऊँगा कि कैसे उस रेपुटेशन को वायरल किया जाए, यानी कैसे वो रेपुटेशन स्प्रेड होगी, कैसे वो फैलेगी। गॉट it? क्योंकि जब वो फैलेगी तभी तो इंपैक्ट क्रिएट होगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस ebf लेक्चर की। ebf क्या है? इमर्जिंग बिजनेस फोरम, यानी दुनिया भर के इमर्जिंग बिजनेस ओनर्स के लिए उनकी अपनी कम्युनिटी, उनका अपना नेटवर्क, उनका अपना संगठन। मेरा ऐसा मानना है कि बहुत सारे जो, अम, अल्ट्रा रिच लोग हैं उनके ऑलरेडी अपने एग्जिस्टिंग नेटवर्क्स हैं इस दुनिया में, लेकिन इमर्जिंग बिजनेस ओनर्स जो हैं, जो जेन्युइनली किसी भी देश की इकोनॉमी को बहुत डीपली इंपैक्ट करते हैं, उनके लिए आज भी बहुत मुश्किल है अपने बिजनेस को ग्रो कर पाना, और इसलिए बनाया गया है इमर्जिंग बिजनेस फोरम। इस फोरम का आप कैसे हिस्सा बन सकते हैं, कैसे आप इसकी एनुअल मेंबरशिप ले सकते हैं, ये मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊँगा। फिलहाल स्टार्ट करते हैं आज इस ebf लेक्चर का। इमर्जिंग बिजनेस ओनर दुनिया में कहीं पर भी हो, उनको तीन चीजें चाहिए। सबसे पहले मोर कस्टमर्स, ऑफ कोर्स भाई जितने कस्टमर्स आएँगे उतना बिजनेस आगे बढ़ेगा। नंबर दो, मोर डिस्ट्रीब्यूशन। भाई आप मान लीजिए आज इंडिया में बिजनेस कर रहे हैं, आपको अपना बिजनेस यूएस में एक्सपैंड करना है, इसराइल में करना है, फ्रांस में करना है, इटली में करना है, जहां पे भी, सो मोर डिस्ट्रीब्यूशन, राइट। मैं कह रहा हूं आप छोटे से किसी गांव में, बिहार के किसी गांव में आपको दिल्ली में, अ, बिजनेस, अ, अपना ग्रो करना है, तो डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए। और तीसरी चीज क्या है? लेस कॉस्ट, यानी आपको कस्टमर भी चाहिए कम खर्च में, आपको डिस्ट्रीब्यूशन भी बढ़ानी है कम खर्च में, आपका मार्केटिंग का खर्चा भी होना चाहिए कम, आपका फंड रेसिंग का खर्चा होना चाहिए कम। अब ये तीनों की तीनों चीजें, which is more customers, more distribution, less cost, कैसे मिलेगी आपको? ये क्रिटिकल गेम है। आप यहां पे ये आपको मिलती है केवल और केवल एक स्कोर से, जिसको मैं कहता हूं रेप्यूटेशन स्कोर। आपकी रेप्यूटेशन का एक स्कोर। क्रिकेट मैच में अगर मैच जीतना हो तो स्कोर ज्यादा बढ़ाना होता है, राइट? बस वैसे ही जीवन में अगर सफलता चाहिए हो, चाहे अपने करियर में, आप अपने ऑफिस में काम कर रहे हो, आपको अपने करियर में ग्रोथ चाहिए, रेप्यूटेशन स्कोर। भाई जितना ज्यादा आपका रेप्यूटेशन होगा आपके ऑर्गेनाइजेशन में कि यार ये बंदा इतना सॉलिड है, ये बंदा इतना इनक्रेडिबल काम करता है, आपकी प्रमोशन उतनी जल्दी होगी। ठीक वैसे ही बिजनेस में भी होता है। ज-, अगर आपकी मार्केट में, आपके एरिया में, आपके रीजन में, आपके देश में, इस दुनिया में आपका रेपुटेशन बहुत स्ट्रांग है तो ऑटोमेटिकली ग्रोथ होगी। इसका एक और सॉलिड एग्जांपल दूँ आपको आगे बढ़ने से पहले। एप्पल, स्टीव जॉब्स की एक इनक्रेडिबल रेपुटेशन थी, है और शायद हमेशा रहेगी।
आज उसी रेप्यूटेशन के कारण Apple is a trillion dollar company, it's no joke. चलिए एक और इंडिविजुअल एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, फिर आगे, आगे बढ़ेंगे इस लेक्चर में। Doctor APJ Abdul Kalam. APJ Abdul Kalam sir कोई बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी के पढ़े लिखे नहीं है, कोई बहुत अमीर परिवार में पैदा नहीं हुए, लेकिन रेप्यूटेशन इतनी स्ट्रांग हुई उनके काम के कारण और जिन कारणों से, आज वो पाँच कारण अभी मैं डिस्कस करने वाला हूं आपसे कि दुनिया भर के लोग उनका एग्जाम्पल लेते हैं। These, you know, these people change the future, they shape the future, they change the world. आपको ऐसा बनना है, पता है कैसे बनोगे? सबसे पहले एक काम करो, एक पेपर की शीट निकालो और अभी फिलहाल एक नंबर लिख लो जीरो से दस के बीच में। अपने आप को आप एक स्कोर दे रहे हो और आप ये कह रहे हो कि आज मेरा रेप्यूटेशन स्कोर क्या है, कितने लोग मुझे ट्रस्ट करते हैं, मेरे प्रॉमिस को ट्रस्ट करते हैं, कितना कितना ज्यादा लोग करते हैं। मतलब आपको लगता है कि भाई मेरी कम्युनिटी में लोग मुझे एकदम दस में से दस नंबर देते हैं, ट्रस्ट मतलब आप कुछ बोलोगे और लोग तुरंत के तुरंत आपका काम कर लेंगे। अगर ऐसा है तो अपने आप को दस नंबर दो। अगर ऐसा नहीं है तो अपने आप को, आपको लगता है कि नहीं यार नब्बे परसेंट लोग कर लेंगे, दस परसेंट लोग नहीं करेंगे, तो आपको अपने आप को आठ या नौ नंबर दो। और अगर बिल्कुल ही कम आपका स्कोर है, मतलब anywhere from one from zero to seven, तो आपको अपना फिर रेपुटेशन स्कोर बिल्ड करना होगा। रेपुटेशन स्कोर में ना बहुत ज़्यादा रेंजेस नहीं हो सकती, क्योंकि ऐसा नहीं है कि भाई आज मेरी कम रेपुटेशन है फिर भी मैं बहुत ज़्यादा सॉलिड हूँ। हाँ, आजकल झूठ और फरेब करने वाले बहुत लोग हैं जो बहुत जल्दी अपनी सोशल मीडिया पर रेपुटेशन बना लेते हैं, so to say so to say reputation बना लेते हैं, लेकिन वो बहुत देर तक टिकती नहीं है। गॉट it? तो अब आपको वो पांच इंपॉर्टेंट स्टेप्स देने वाला हूं, how to grow your reputation score. सबसे पहला स्टेप है ऑथेंटिसिटी इन कमिटमेंट। यानी आपने अगर कोई कमिटमेंट दी है, आपने अपने किसी बिजनेस पार्टनर को कमिटमेंट दी, आपने किसी कस्टमर को कमिटमेंट करी है, जो भी कमिटमेंट करी है ना वो ऑथेंटिक होनी चाहिए। जैसे मैंने बहुत बार देखा है सर्विसेज इंडस्ट्री में स्पेशली, लोग क्या करते हैं, अपने पास सामान हो या ना हो, बड़ी एकदम बड़ा वादा कर देंगे, हाँ सर, हाँ सर आपका ऑर्डर कल तक पहुंच जाएगा, सर आपको तो हम ये पक्का, सर आपकी ऐप तो मैं ऐसी बना के दूंगा ना, चाहे पीछे टीम हो या ना हो, सर आपकी ऐप मैं बना के दूंगा। और फिर आप क्या करोगे, जुगाड़ करना शुरू करोगे, इसको प्रोजेक्ट दोगे, उसको प्रोजेक्ट दोगे, and so on and so forth. Authenticity in commitment, यानी जो कमिटमेंट दे रहे हो अपने कस्टमर को वो एकदम ऑथेंटिक होना चाहिए। जो है वो बता दो, जो नहीं है वो भी बता दो। बता दो कस्टमर को, सर मैं आपको काम किसी थर्ड पार्टी से करवाऊंगा, you know I will take care of it, I will project manage for you, but I will get it done by somebody else. So be very authentic in your commitment, जो भी कमिटमेंट कर रहे हो, ताकि आप जो भी डिलीवर करो, एटलीस्ट जो आप पर्सनली डिलीवर कर रहे हो वो वर्ल्ड क्लास होना चाहिए।
तभी आपकी रेपुटेशन बनेगी। ऑथेंटिसिटी नहीं है तो वैसे भी रेपुटेशन तो भूल ही जाओ, बहुत दूर की बात है, कभी नहीं हो सकती। ऑथेंटिसिटी इन कमिटमेंट, मैं आपको पर्सनल एग्जांपल दे रहा हूँ। जब मैं अपना ebf नेटवर्क बना रहा हूँ, जितने भी लोग ebf नेटवर्क में आते हैं, आपको पता है ना कि हमारा नेटवर्क हर कोई ज्वाइन नहीं कर सकता। पहले आपको एक फॉर्म भरना होता है, अपने बारे में बताना होता है, फिर हम आपको रीच आउट करते हैं। अगर आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट होती है फिर आप एक फीस पे करते हो, उससे पहले आप आ ही नहीं सकते हमारे नेटवर्क में। It's as simple as that. तो ebf नेटवर्क में हम केवल वही कमिट करते हैं। मैं, मैं खुद पर्सनली बताता हूं लोगों को कि यार आपके लिए ये वैल्यूएबल होगा, आपके लिए नहीं वैल्यूएबल होगा, आपके लिए तीन महीने बाद जाके वैल्यूएबल होगा। तो ऑथेंटिसिटी इन कमिटमेंट ये बहुत जरूरी है। जब ऑथेंटिसिटी होगी कमिटमेंट में तभी इंसान आगे बढ़ पाएगा, तभी इंसान आपके साथ ट्रांजैक्ट कर पाएगा। ठीक है। नंबर दो, डिसिप्लिन इन डिलीवरी। इसका मतलब यह है अगर आपने प्रॉमिस किया है कस्टमर को कि दो दिन में आपका काम हो जाएगा तो दो दिन में काम होना चाहिए, दो घंटे में काम होगा तो दो घंटे में काम होना चाहिए। Discipline in delivery, it is extremely important. आप चाहे कोई ई कॉमर्स का वेंचर चला रहे हो, अगर आपने बोला है कि कस्टमर को प्रोडक्ट पहुँच जाएगा इस टाइम तक तो वो डिसिप्लिन के साथ पहुँच जाना चाहिए भैया, राइट। अदरवाइज क्या है, आपका ब्रोकन प्रॉमिस है ना, आपके प्रॉमिस पर फिर मैं कभी ट्रस्ट कर ही नहीं पाऊँगा, रेपुटेशन कभी बनेगी नहीं। It's, it's that simple. तो रेपुटेशन स्कोर हमेशा कम रहेगा और इसीलिए बहुत सारी कंपनीज आगे नहीं बढ़ पाती, बहुत सारे इमर्जिंग बिजनेस ओनर्स आगे नहीं बढ़ पाते, क्योंकि उनका जो वो जो वो जो डिलीवरी का प्रॉमिस होता है ना, वो उसमें कोई डिसिप्लिन नहीं होता। वो हमेशा कहते हैं सर आपका ऑर्डर लेट हो गया, अ, सर सॉरी, अ, ये ना उसके कारण हुआ है, सर मैंने तो उस टाइम पे शिप कर दिया था, वो शिपिंग कंपनी जो है उसके कारण लेट हो गया। अरे तो भाई आपको देखना चाहिए था ना, आपने लोकल शिपिंग कंपनी के साथ पार्टनर क्यों किया, आपने फेडेक्स के साथ या you know blue dart के साथ या किसी टॉप शिपिंग कंपनी के साथ पार्टनर क्यों नहीं किया। आप अपने कस्टमर के साथ वो चार्जेस लो उससे, लेकिन कस्टमर को वर्ल्ड क्लास वैल्यू डिलीवर करो। That's called discipline in delivery. आप मान लीजिए कोई टेक्नोलॉजी फर्म है, आप टेक्नोलॉजी क्रिएट करते हैं अपने कस्टमर्स के लिए, आप ऐप्स बनाते हैं, वेबसाइट बनाते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है, you know website बना रहे हैं, वो बनती जा रही है, कोई सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, बनता ही जा रहा है। You, you just do not deliver with discipline. Whereas अगर आप यहीं पे, um, you know, अपने इंटरनेशनल काउंटर पार्ट्स को देखेंगे, you know, discipline matters there, and that is why they are able to do business much more faster compare to you. तो आपको ये बात समझनी होगी that discipline in delivery is extremely important. Discipline का मतलब टाइमली डिलीवरी, आपने जिस टाइम पे कमिट किया है उस टाइम तक प्रोजेक्ट पहुँच जाना चाहिए कस्टमर के पास। Otherwise as I said, reputation score हमेशा वो एक से सात के बीच में रहेगा, आपके साथ कोई काम नहीं करेगा। Number three, speed of action, it is very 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 important. Speed of action का मतलब बहुत क्लियर है कि आपने मान लीजिए आज एक प्रॉमिस कर दिया कि, अ, भाई मैं ये एक्स काम करने वाला हूँ, राइट। अब वो करने वाला हूँ is a very open ended statement, लेकिन जैसे ही आपने वो प्रॉमिस किया और आपके कस्टमर को पहला एक्शन दिख गया, दूसरा एक्शन दिख गया, माइलस्टोन्स दिखने शुरू हो गए, कस्टमर का अपने आप आपकी रेपुटेशन बढ़ जाएगी। यार ये बंदा कितना तेजी से एग्जीक्यूट करता है, इसने अभी मुझे कहा था, अभी हमारी कॉल हुई, दो घंटे बाद इसने मुझे एक स्क्रीनशॉट दिखा दिया कि मैं आपको प्रोडक्ट इस तरीके से डिजाइन कर रहा हूं, या अभी मेरी कॉल हुई है और उसने प्रोडक्ट डिस्पैच भी कर दिया, या मान लो अभी हम लोगों ने प्रपोजल साइन किया है, अभी हम लोगों ने पहला पीओ दिया है और इसने हाँ बोल दिया, या फिर मान लीजिए आप किसी बी टू बी मीटिंग में गए, तुरंत के तुरंत कस्टमर ने बोल दिया चलो अभी से श्री गणेश करते हैं, आपकी प्राइसिंग क्या है, और आपने बोला जी ऐसा है कि मैं अभी आपको प्राइसिंग नहीं बोल रहा, अभी तो मैं रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहता हूं, आप जो बोलेंगे उस पर शुरू करते हैं, लेकिन रेपुटेशन के बेसिस पे सर, राइट। तो आपने क्या किया, तुरंत के तुरंत डिसीजन ले लिया। तो वो तुरंत डिसीजन लेना भी स्पीड ऑफ एक्शन होता है। तो speed of action has to be extremely high. आज के जमाने में एक बात समझ आइए, it is not the big that eat the small, it is the faster that eat the slower. जो बहुत तेजी से दौड़ता है वो कम स्लो दौड़ने वालों को तुरंत खा जाएगा। आजकल साइज मैटर नहीं करता, स्पीड बहुत मैटर करती है। मेरी खासियत है स्पीड, मैं स्पीड से एक्शन लेता हूं, स्पीड से डिसीजन लेता हूं। बहुत सही, कोई गलती कर भी लेता हूं ना तो उसको स्पीड से सुधार लेता हूं। ये ये मेरा एडवांटेज है और इसी एडवांटेज को बहुत मैसिवली बिल्ड किया है मैंने। लेकिन बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो स्पीड है ही नहीं, एक्शन में कोई स्पीड नहीं है उनके, वो लगे रहते हैं, बस लगे रहते हैं, आप कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे, रेपुटेशन तो डेफिनेटली नहीं बनेगी। नंबर चार, consistency in quality is very important. ये तो आप समझते ही होंगे भाई, बाजार में आप कभी किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं, कोई आपका फेवरेट रेस्टोरेंट हो, जैसे मान लीजिए मेरा एक बड़ा अच्छा वेज फेवरेट रेस्टोरेंट है दिल्ली में, कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी है। जब मैं उनका खाना खाने जाता हूं मुझे पता है भाई वो मिर्ची नहीं डालेंगे, उनका टेस्ट ऐसा ही होगा हमेशा, कंसिस्टेंसी है। मैं जब आपको ebf नेटवर्क आप मेरा ज्वाइन करते हैं तो ebf नेटवर्क में जब आप आते हैं आपको कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी दिखती है कि मेंबर्स इस क्वालिटी के हैं। आपको लगता है कि हाँ यार ये अच्छे लोगों का नेटवर्क है, यहाँ पे संगत बहुत बढ़िया है, मुझे ये ज्वाइन करना चाहिए। जब आप फॉर एग्जाम्पल you know किसी बड़ी शॉप पर जाते हैं और वहां पे उनका कोई महंगा कपड़ा खरीदते हैं, कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी है। कोई you know बहुत अमेजिंग टेक कंपनी आपकी ऐप बना के देती है, आपको कोई सॉफ्टवेयर डिलीवर करती है, कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी है, राइट। तो वो consistency in quality is very very important. आप क्यों कोई लोकल जूता ना खरीद कर you know महंगा जूता खरीदते हो? Consistency in quality, it's that simple. आप महंगा मोबाइल फोन इसलिए खरीदते हो, कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी। तो और उससे क्या होता है, रेपुटेशन बिल्ड होती है। अगर आपकी कंसिस्टेंसी रहे क्वालिटी में तो रेपुटेशन बिल्ड होगी। कई बार आपने ये भी देखा होगा फोर्ड या you know बहुत बड़ी जो कंपनीज होती हैं, अगर उसमें कुछ गलती हो जाए तो वो कार्स को रिकॉल करती हैं। क्यों? कंसिस्टेंसी इन क्वालिटी। भाई इसी से रेपुटेशन बनती है। अब देखो भाई, रेपुटेशन बनाने वाले वही लोग होते हैं जो अपने बिजनेस को चलाना चाहते हैं बहुत सालों तक। अगर आप आने जाने वाले इंसान हैं, मतलब आज आए और दो साल बाद जाके निकल गए, of course then you not even thinking about reputation, then it doesn't really matter, आप इस वीडियो से भी निकल जाइए, it won't really matter to you, right. Number five, customer obsession.
ये एक पॉइंट है जो हर बिजनेस में बाय डिफॉल्ट वैलिड होता है, और अगर आपके बिजनेस में वैलिड नहीं है तो वैसे भी आप बिजनेस बंद कर दो। Customer obsession is, is critical. इससे रेपुटेशन बिल्ड होती है, चाहे वो साड़ी की दुकान हो, चाहे वो कोई, um, you know, chole bhature की दुकान है, uh, चाहे वो, uh, you know, Amazon जैसा वेंचर हो, कुछ भी हो, चाहे वो मेरा ebf network हो, right. Customer obsession is very important. मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दूं। जब आप हमारा ebf network ज्वाइन करते हैं, कोई भी बिजनेस ओनर आता है, पता है हम लोग क्या करते हैं? हम लोग वन ऑन वन मीटिंग्स करते हैं, वन ऑन वन, मतलब मैं भी लोगों के साथ वन ऑन वन मीटिंग्स करता हूं। इसको कहते हैं कस्टमर ऑब्सेशन, क्योंकि मैं आपको जानना चाहता हूं, पहचानना चाहता हूं आप कौन है। मुझे वन ऑन वन पता है अपने ebf members, उनके परिवार में कौन है, अ, कौन सा बिजनेस करते हैं, कहां पे फेल हुए, and so on and so forth. उनको मेरे बारे में पता है, उनको मेरे ebf के मिशन और विजन के बारे में पता है, और, अ, you know, अ, मुझे उनके मिशन और विजन के बारे में पता है। मुझे पता है वो उनको क्या सपोर्ट चाहिए, उनको पता है मुझे क्या सपोर्ट चाहिए। That's called customer obsession. और जब आप कस्टमर ऑब्सेस्ड होते हैं ना, तो आपका ना कल्चर बदल जाता है। फिर आप वो नहीं बनाते जो आपको बनाना है, वो आप वो नहीं बोलते जो आपको बोलना है, फिर आप वो बोलते हो जो कस्टमर सुनना चाहता है, फिर आप वो बनाते हो जो कस्टमर खरीदना चाहता है। Customer obsession is very very important. और जब कभी आपसे गलती हो जाए तो आप कस्टमर ऑब्सेशन के तहत माफी भी मांगते हो और कस्टमर को मैसिव अनफेयर एडवांटेज भी देते हो। ये भी क्लियर है। तभी कहीं जाके अमेजॉन जैसे वेंचर्स बनते हैं एक ही लाइफ टाइम के अंदर, कस्टमर ऑब्सेशन। तो ये तो थे वो पांच इंपॉर्टेंट स्टेप्स जिसके कारण आपकी रेपुटेशन बनेगी। अब एक बात समझ आइए, रेपुटेशन इन अ नेटवर्क, मैंने कहा था ना रेपुटेशन बनाने के बाद उसको वायरल करना है, उसको ग्रो करना है, स्प्रेड करना है। रेपुटेशन अगर आपके एक बार बन गई, स्पेशली एक नेटवर्क में, एक नेटवर्क में, देखो अकेले बैठे हुए हो कहीं और आपकी रेपुटेशन कहीं बन रही है, ठीक है, you know दस लोग, बीस लोग, पचास लोग आपको जानते हैं, it's fine. आपके पचास कस्टमर आपको अच्छे से जानते हैं, it's cool. लेकिन अगर आपको एक ऐसा बिजनेस करना है जिसके, जिसमें आप नए कस्टमर्स चाहते हैं, आपको अपना बिजनेस स्प्रेड करना है, आपको अपनी ख्याति को ग्रो करना होगा, रेपुटेशन को ग्रो करना होगा, स्प्रेड करना होगा, कैसे होगी? आपको नेटवर्क्स ज्वाइन करने होंगे। जब आप नए नेटवर्क्स को ज्वाइन करेंगे, वहां के लोगों से अपनी रेपुटेशन बिल्ड करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आपकी रेपुटेशन स्प्रेड होगी। Correct? And reputation in a network, higher reputation in network is business growth. भाई धंधा ऐसे ही बढ़ता है, जितनी ज्यादा रेपुटेशन उतना ज्यादा धंधा। सिंपल एज that. बस आपको नौकरी चाहिए नहीं, रेपुटेशन। अगर आपकी रेपुटेशन अच्छी होगी, दस लोग आपके बारे में बात करेंगे, आपके बारे में वाउच करेंगे। Ten people will vouch for you, for your work, your impact, your mission, vision, your, your abilities, your capabilities.
बट अगर आपकी रेपुटेशन स्ट्रांग नहीं होगी तो भाई दस क्या, एक भी इंसान आपके बारे में बात नहीं करेगा। कहते हैं कि आप किसी भी कमरे में पहुँचने से पहले ना आपकी ख्याति, आपकी रेपुटेशन पहले पहुँच जाती है, नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो। तो आपके आने से पहले आपकी कहानी वैसे भी बन चुकी होती है। अब डिपेंड करता है वो कहानी कैसी है। अगर कहानी बेकार है तो लोग आपको उसी बेकार नजरों से देखेंगे। कहानी स्ट्रांग है, लोग कहेंगे वाह यार, phenomenal man, this is the guy that I want to work with, right? So reputation in a network is equal to business growth, simple as that. अब मैं आपसे एक चैलेंज ले रहा हूं। If you promise to grow reputation, अगर आप मुझे प्रॉमिस कर रहे हैं कि हाँ Paritosh sir, we want to grow our reputation, मतलब मैं बिल्कुल प्रतिबद्ध हूं, मैं कमिटमेंट देता हूं आपको कि अगर पारितोष सर आपने मुझे ebf नेटवर्क में आने दिया तो मैं, मैं सिर्फ यहां पे धंधा पानी करने नहीं आऊंगा, मैं जेन्युइनली अपनी रेपुटेशन बढ़ाऊंगा। I will help people in this network. तो मैं आपको दुनिया का सबसे अच्छा इमर्जिंग बिजनेस ओनर्स का नेटवर्क दे रहा हूं, called EBF, the emerging business forum. एक काम करते हैं, मैंने कहा था ना स्पीड ऑफ एक्शन बहुत क्रिटिकल है, तो लेट्स स्टार्ट राइट नाउ. अभी क्या अभी ज्ञान नहीं बांटना, सीधा एक्शन लेना है। Join the emerging business forum. अब आप लोग बोलेंगे कि कैसे ज्वाइन करें पारितोष सर, जल्दी से बताओ। सबसे पहली चीज जो आपको समझनी है, ebf जो नेटवर्क है ये इनवाइट ओनली है, यानी आपके पास बहुत सारा पैसा भी हो, आप बहुत बड़े इंसान भी हो, लेकिन अगर मान लीजिए हमारी कम्युनिटी में आप कंट्रीब्यूट नहीं कर सकते तो then you not welcome, simple as that. क्योंकि आप कंट्रीब्यूट नहीं करेंगे तो आपकी रेपुटेशन कैसे बिल्ड होगी हमारी कम्युनिटी में, राइट? ये नेटवर्क जो है केवल इमर्जिंग बिजनेस ओनर्स के लिए है, राइट? या तो वो लोग जो ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं, उनका, um, you know, पचास करोड़ रुपए से कम का सालाना रेवेन्यू है वो लोग, या फिर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, अभी बिजनेस है नहीं आपका, आप, uh, शुरू करना चाहते हैं, you are also welcome in this community. और आप किसी भी बिजनेस डोमेन से हो सकते हैं, आपका हेल्थ केयर का बिजनेस हो, टेक्नोलॉजी का बिजनेस हो, services, um, products, B to B, B to C, whatever, you most welcome, right? By invite only network है ये। ये इसलिए ताकि क्वालिटी अच्छी हो यहाँ पे लोगों की, ऐसा नहीं कि कोई भी बस किसी ने भी पैसा दिया और आ गया। ये आइसक्रीम नहीं है जो आप बाजार से खरीद रहे हो, राइट? ebf नेटवर्क के हमारे मेंबर मिक्सर्स भी होते हैं, ये पूरे भारत देश में हम कर रहे हैं। इनफैक्ट अब हम अपनी एनुअल समिट भी डिजाइन कर रहे हैं। तो ebf नेटवर्क के जितने भी मेंबर मिक्सर्स हैं, सबसे पहला मिक्सर ऑलरेडी हो रहा है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी 2024 को नई दिल्ली में, इन न्यू दिल्ली। लोकेशन कहां पे है ये आपको शेयर की जाएगी अगर आप हमारे मेंबर हैं हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में, ताकि सिर्फ मेंबर्स आ पाएं, ऐसा नहीं है कि हर कोई आ जाए इस, इस नेटवर्क मिक्सर में, राइट? ऐसे ही ठीक हम मिक्सर्स करेंगे हर जगह पूरे भारत देश में। आप आइए यहाँ पे नेटवर्क बढ़ाइए अपना, अच्छे लोगों से मिलिए, राइट? अब आप हमारे नेटवर्क के इनवाइट के लिए कैसे अप्लाई करेंगे? स्टेप नंबर वन, मैंने इस वीडियो के साथ एक फॉर्म दिया है, इट्स अ गूगल फॉर्म। आप उस फॉर्म को फिल कीजिए, बहुत तसल्ली से फिल कीजिएगा, इट्स अ सीरियस फॉर्म।
यहाँ पे टाइम पास नहीं करना प्लीज, वो वही रेपुटेशन की बात आ जाएगी फिर। अगर फॉर्म भरते ही आपकी रेपुटेशन जीरो है तो वैसे भी हमारी तरफ से आपको मतलब कोई मैसेज ही नहीं आएगा आपको हमारी तरफ से। It's as simple as that, right? लेकिन अगर आपकी रेपुटेशन डिसेंटली स्ट्रांग हुई तो हमारी तरफ से आपको मैसेज आएगा of congratulations that you are now being invited to be part of the ebf। जैसे ही ये मैसेज आता है उसके बाद आपको अपनी एनुअल मेंबरशिप फीस देनी होती है, राइट? एनुअल मेंबरशिप फीस आप देंगे and you will be quickly inducted into the ebf। ध्यान रखिएगा, Emerging Business Forum is purely about reputation. Join the forum now, but please remember it is purely about reputation. जितनी ज़्यादा रेपुटेशन आपकी इस नेटवर्क में बढ़ती रहेगी उतना ही ज़्यादा लोग आप पर ट्रस्ट करेंगे और लोग आपके साथ ट्रांजैक्ट करेंगे। So, in short, if you want to grow your business, if you want to have a great career, if you, uh, want to learn about new innovations, um, you want to get connected to the right people in the world, आप सही संगत के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, this is the network to be. Trust me, this is absolutely the best network to be. मैं अपने लिए बना रहा हूं ये नेटवर्क, इसलिए मैं इतना एक्साइटेड हूं। I want the best of the best of the best minds in the world to be in this network. मैं चाहता हूं कोई एक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम इस नेटवर्क से भी आए, कोई एक, um, स्टीव जॉब्स इस नेटवर्क से भी बने। Who knows? Who knows what is possible in the world, right? Once you become part of a great network. I will now see you in ebf. Jai Hind.